हेलो सब्सक्राइब दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे साड़े 900 टेक न्यूस एपिसोड्स कम्प्लीट हो चुके जो आप सभी के प्यार और सपोर्ट से हुआ है आपने स्पेशलिये मुझे टेक न्यूस पर इतना प्यार दिया है कि मेरे पास कोई शब्द नही उसको बया करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सिफ 50 टेक न्यूस और है और फिर हम 1000 टेक न्यूस एपिसोड यूटूब पर सबसे पहले कम्प्लीट करेंगे मेरे लिए बहुत बड़ी अचिफ्मेंट है जो बहुत ही जल्दी होगा और बहुत ही स्पेशल वीडियो इस पर आएगा वैसे दोस्तो मैंने सारे गिववेश जो थे वो जो पेंडिंग थे उनके विनस को अनौस कर दिया हूँ थोड़े बहुत अभी नए ने बाकी है लेकिन जो पहले इन्फिनिक्स होट एट उसके अलावा ओपो एफाइफ और रेल्मी बर्ट के जो विनस थे वो सब मैंने दाल दिया हूँ इंस्टेग्राम कृटर सब जगा पर तो यहां वहाँ यहां पर भी दिखा रहा हूँ आप चेक आउट कर लेना तीन हुआवे वाइन प्राइम कोड़ो सो 19 में गिवववे कर रहा हूँ इंस्टेग्राम पर जिहां अभी दाला हूँ सब्सक्राइब करते हैं तो पहले की बात करते हैं यहां पर एक सैड निउस से जिहां दोस्तों हम सभी भारत वासी को पता है कि हमारा जो चंद्रयान टू है यह मिशन जो ऑविसली 95% तो सक्सूसल था ही पस विक्रम लैंडर वहाँ पर लैंड करने के वक्त जो थोड़ा सा हाऄ लैंड हो गया और वहाँ पर कम्मिनिकेशन लॉच्ट हो गया लेकिन दोस्तों इस रो को सलूट करते हैं इस रो ने इसका पीछा नहीं छोड़ा और कैसे तैसे उसके लोकेशन को ढूंटा और पता चल गया कि विक्रम लैंडर वहाँ पर सही सलामत है वन Jub में लेकिन पोजिशन में लेकिन फिर भी communication नहीं हो पा रहा था उसके बाद उन्हें नासा की help ली और नासा नहीं भी अपने lunar orbiter से बहुत कोशिच करी उसे communicate करने के लेकिन अब वो भी नहीं हो पाया लेकिन अब दोस्तों ये वक्त आ गया है जहाँ पर हमें विक्रम lander को goodbye करना पड़े माइनस 200 डिग्री सेल्चिश होगा तो उस condition पर विक्रम lander को ऐसा नहीं बनाया गया कि वो उसको जेल सके और मुझे ऐसा लगता है कि अब विक्रम lander जो वो उसके साथ कुछ भी हो सकता है तो ये final उमीद थी हमारी उसके पहले लेकिन अब ये जब शुरू होगा तो आज मुश्किल से पहुच पाती है और हम उन में से एक थे तो देखते हैं दोस्तों क्या होता है तीसरा चंद्रेंट 3 कब आता है ये तो आने वाला वक्ती बताएगा तो यहाँ पर दोस्तों OnePlus की तरफ से खबर आ रही है और पीटे लाओ भी ना कोई कम नहीं है ये भी मतल तो उसका जो स्टैंड है जिस पर ये टीवी रहे का खड़ा होगा वो यहाँ पर इसकी जो वो ऑफिशल पिच्छेस निकल करा आचुकिया आप देख से तरह राउंड है जो यूनीक लगता है शायद से इसके पहले कोई भी टीवी इस तरीकी के स्टैंड के साथ में नहीं चार्च 3T के साथ में मिलेगा वाफ चार्च जो उनका 20W का भी था 30W का जो 1P7 Pro में तो वाफ चार्च ये 3T होगा इसमें फाइदा ही होगा कि ये 23% फास्ट चार्च करेगा अगर आप उसको उसके प्रेडिसर से कंपेर करते तो और भी फास्ट चार्च आपको यहाँ पर बहुत ही खत्रे में मैं इंडिया और यूएस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं चाइना की बात कर रहा हूँ चाइना में दोस्तों यहाँ पर टॉप ब्रैंड्स की एन्वल रिपोर्ट की जो वह लिश्ट यहाँ पर निकल कर आ चुकी जो हर साल आती है पता चलता कि कौन सी और हुआ है ना इससे एपल को कितना नुकसान हो रहा है चाइना के अंदर वैसे हुआवे नंबर टू पोजिशन पर आया है 2019 की स्लिष्ट में और नंबर वन पर वहां का अलीपिय है तो कुछ इस तरगी की चीजें यहां पर सामने निकल कर आई है इसलिए एपल वहां से भाग रहा है और इंडिया में कितने बिलियन डॉलर इंवेश्ट कर रहा है ताकि वहां से पूरा मैनिफेक्चरिंग लेकि वो इंडिया में ही स्टार्ट कर दें यहीं से वो ग्लोबली शिप करें यह इनका लफड़ा चल रहा है पता नहीं कहां जाके रुखेंगा लेकिन इससे यह पता चलता है कि Apple को इस वज़े से चैनल में काफी नुकसान हो रहा है तो यहाँ पर दोस्तों Google की तरफ से खाबर आ रही है और दोस्तों Google इंडिया में अपना एक नया फीचर फोन जो वो लाँच करने वाला है Vodafone Idea के साथ में पार्टनर्शिप करके जी हाँ हाला कि यह जो फीचर फोन होगा बताया जारा कि यह सिफ 2G नेटवुक पर होगा लेकिन यहाँ पर इसमें फायदा यह होगा कि इसके अंदर आपको जो अभी रिसेंटली उन्हें अनौन्स किया था Vodafone Idea Phone Line जिससे आप एक नमबर पर कॉल करेगे तो वो Google Assistant आपको Hindi और English Language में जो वो help करेगा इसके लिए आपको कोई Internet connection की भी ज़रूरत नहीं है आप इसको और एकदम सही तरीके से इसका उप्योग करने के लिए Google ना अपने तरफ से एक Feature Phone लाँच करेगा वैसे आपको क्या खेले इस Feature Phone के बारे में आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं साथ में आप देखेंगे आपको बता कि अच्छी कासी आपको Selfie मिलेगी उसके लावा Aura Wave Grip Design जो बैक होगा वो तो तो अच्छा ग्रिप मिलेगा आपको जिस तरीकी कि आपको मिलेगा उसके लावा इसमें वैसे आपको कुछ खास नया नहीं मिलता है सिवाए उसके प्रोस्टर के और रैम और स्टोरज के अलावा जिया Snapdragon 855 प्लस आपको उसमें देखने को मिलता है 8GB RAM 180GB का वेरिंट है जो बेस है वो 27,000 रुपे का है उसके लावा आपको 8 512 वाला मिलता है जो कुछ 30,000 का है और 12 512 मिलता है जो कुछ 32,000 का है आप प्राइस सुनके खोश होने की जरूबत नहीं है यह चाइना के लिए होता है इंडिया में Redmi K20 Pro जो है वो 25,000 रुपे से आपको मिलना शुरू होगा तो कुछ आपको 3 या 4,000 रुपे का जो उन्होंने डिसकाउंट दे दिया जो Flipkart का BBD आएगा ना उस पर अवेलेबल होगा Redmi Note 7S पर डिसकाउंट है और क्या कुछ नहीं है Realme के फोन से, Modula के फोन से, इतने कंपनिस के इतने डिसकाउंट भरे है कि मैं इतने वीडियोस बना दूगा मुझे पता ही ने चल रहा कि BBD में मेरे कितने वीडियोस आएगे लेकिन में तो वेट करें थे कि Redmi K20 पर डिसकाउंट हो वो तो हुआ नहीं और इस पर उन्होंने दे दिया है तो यह बाद फोन दिखाई दे रहा है रियल में एक्टी दो अलगला कलर से परल वाइट परल ब्लू सेम डिजाइन है सब कुछ से में रियल में एक्टी जैसा है लेकिन अब दोस्तों ऑफिशली कन्फर्म्ड होगा कि इसमें स्ट्राप डेकन 730G वाला प्रोसेसर होगा एक नया पोश् इसमें अब लिए जो 24 सब्टेंबर को चाना में लॉंच होगा देखते दोस्तों क्या प्राइस होती है कितना एग्रेसिफ रियल में जाता है यह तो हमें 24 तारी को ही पता चलेगा क्या आपको बता कि फेस्बूक के उपर सबसे ज्यादा कौन से कंट्री से कौन से लोग ज सबसे ज्यादा टाइम जो वह फेस्बूक करते हैं और एवरेज पर डे साथ घंटा वह लोग फेस्बूक का इस्तमाल करते हैं तो आज की आपको पसंद आगी है अगर आपको पसंद आ तो जबूस इस वीडियो को लाइक करिए मैं से आप लोग के लिए डेली टेक नूस लाता हूंगा आप लोगों को ऐसे ही अफड़ेट करता हूंगा मिलते हैं आप से क्लिव दूमिक नेवडों के साथ तिल दें आप ग्रेट डेट डेए और अल्वेश कीप स्माली